अस्सालाम वालेकुम मैं मुम्जाब असीम PSX इनालिसिस से हैं अगर आज की मार्केट के और से बात करते हैं तो आज की मार्केट से 68.5 बिलियन बंद रही है इंडेक्स 40152 की साथ कि अगरी बंद रहा वार्णिंग्स की बात की जा तो मार्केट का आगाज पॉसिटिव ही वा और वही जैसे मार्केट के जो रूटीन बन चुका है पॉसिटिव में आकर क्लोजिंग देना वही आज भी हम लोगों को देखने को मिला वहराल आज जो ट्रेडिंग रेंज थी वह गालिपन तीन सब पॉंट से कुछ थोड़ी कम थी मार्केट मूब करती ही नजर आई जा स्ट्रॉंग सपोर्ट लेवल चारीज़ा एक्षोपचास का देखने को मिला आउड़ी टाइम प्रेंट है जो आप तो को फ़ल दिया गया था तो उस लेविल को मार्केट काफी सिक्योर करती भी चल रही थी बेरल अगर हम देखते है तो आज भी कही नियूस भी थी मार्केट के अंदर सबसे पहले प्राइम मिनिस्टर शहबाद शरीफ साब उना ने मीटिंग कर रहे थे आई मेफ के डाइरेक्टर के साथ तो उनकी भी कोशिश यही है कि है आई मेफ से स्टाफ लेवल अग्रिमेंट हो जाए और जो बैसिक जून एक्सपायर हो रहा है आज 22 जून है तो यह कुछ सिट्येशन है तो बैरहल कोशिश है जा रही है कहीं ना कहीं सी इंप्लोज आ जाए ताके हम जो हमारी पेमेंट्स है डेट की उसको पे कर सके और इंपोर्ट बिल है उसको भी पे कर सके और डिफॉल्ट ना हो तो ब अगले थर्ज्ड और फ्राइडे को माश्रीश रहेगी मतलब वेंज्डे को वर्किंग ले को होगा तो वेराल अगर हम देखते है आज के दिन के तॉप कॉट्रीपूटर्स को ना हम को निस्टर्स को चॉन्टर्स पॉइंट पॉर्फ को जोनतेस पॉइंट पॉन्स एच कार पैकेजेज एनमेल जेलाइस यह और यह कुछ चंस्क्रिप्स हो जाते हैं जाए टॉप एक्टिव स्कॉक्स के अब बात कीजा है तो टॉप एक्टिव में कि यारा पैसे पॉजिटिव रहा इसके हवाल से नियूस का इंपक्त है इसके वजासे इसके अंदर एक गें पैसे पॉजिटिव सेनाजी 2.80 पैसे बंद रहा जाए 40 पैसे नियूस के अंदर लेक्टिव स्कॉक्स है जो कि एलेक्टिक हो जाता है और फिस सेरेटो स्पिनिंग मिल्स हो जाता है तो अगर हम देखते है तो मुसली इलिक्विड है सबसे पहले हालमाली मुदारबा का हो के साथ सेनिंग देखने को मेली है तरहाल यह तनी जागा भी नहीं है लेकिन कुछ तो वोल्यूम से लगए है अज जहांकर हम बात करते हैं इंटरनाशनल मार्केट में सबस्क्राइल को तो क्रूड ओल इसवक्रेट कर रहा है तर्मन 71 डॉल 14 से पास $1.39 से नेगटिव है जागोल के नहीं हम मुसासल के रावत देख रहा है आज जी $9.25 से नेगटिव है नेगटिव है नेगटिविटी देखने को मिल रही है तो यह तो कुछ आज की मार्केट के वल से हो गया अगर मैं बात कर साओं डॉलर के हवाले से तो इंटर बैंक में डॉलर डॉलर की बैराल क्लोजिंग 286.73 पे रही मुसासल नम गिरावत देख रहे है आज की इंटर बैंक में डॉलर की क्लोजिंग पैसे नेचे आया आज यह पच्छेश पैसे की गिरावत देखने हो में लिए डॉलर के अंदर यह एक अच्छी चीज है तो बैराल आज यह तो क नजर दोड़ाएंगे तो एक पैर्टेंट मार्केट को सब्सक्रत फॉलो कह रही है अगर आप इस में जाद बात करूं कि तेरा जोन को मार्केट सग्मन 251 पर नेगेटिव रही अगली डॉजी बने फिर उसके बाद नेगेटिव बन रही फिर एक डॉजी बने फिर एक न करती है तो इस हिसाब से कल एक रैट केंडल बननी चाहिए ठीक है ना तो यह अगर प्रिवियस पैटन को करती है तो यह वह पॉंट है जिसको हमें कंसिडर करना पड़ेगा कल है वीक क्लोजिंग कल जुम्हे का देना है दो सेशन होने वाले मार्केट के अंदर अभी तक व पर जाती है और अभी तो वीक बेट नेगेटिव पिछला विक भी फिट पॉंट नेगेटिव ता और अभी भी मार्केट ग्यारा सो पॉंट रहे चुकि है अगरा अगर मैं आ जाता हूं और जाब शूरते हाल को मजीद बैटर तरीके समझते हैं तो इस बात में तो कोई तो आप बीरिश यहोती है यही वज़ा है कि हम अटेंप्स तो देखते हैं मार्किट की रिकवरी की लेकिन वह जाती है उपर जाती है और जहां एक रेड केंडर मार्किट के अंदर गिरावाट शुरू हो जाती है तो इसी चीज़ को हमें भी देखनाती है वहला कि जैसे मैं है यह ने करना झाうसक मार्किट केंदर काम करता है तो आप इंट डी में काम करें जहां को बेज का काम करना सब्यों वह थे यहां वह बाmesan बैचने वाली सूट इस तो साथ ही ही ने इसwałिन मार्किट न्यू लोज बनाती ही दिखाए अगform उन्यून की दिखाए हो तक्कIs तो फिर आपने एक एंट्री लेंगी है अभी शूरते हाल को अगर हम देखते हैं तो अगर हजबे मामूल जैसे मार्केट में मैंने का शुरू में भी कि रोज पॉजिटिव खुलती है इस हिसाब से भी कल के दिन भी अगर मार्केट पॉजिटिव खुलती है इसके एक चांस सब्सक्राइब को एक बहुत ही अच्छी तरीके से इंपॉर्टेंट स्थी तो यह तक में 40-350 का रहेगा यह मार्केट का कल के दिन के लिए इमिजर्ट रिजिस्टिशन्स लेवल रहे सकता है अगला रिजिस्टिशन्स लेवल जो है मार्केट को 40-500 के पास है और उसके बा मार्केट के रिजिस्टिशन्स लेवल है जो के फिबोनाची और प्राइज एक्षिन के थूर डिराइफ के रहे है तो यह लेवल है तो कल के दिन अगर मार्केट बढ़ती है और इन में से किसी भी लेवल है कोई सा भी रिजिस्टिशन्स लेवल हो चाहे वो फिर 40 आ 350 यह जहां तक मार्केट जाती है लेकिन जहां मार्केट के अंदर हम थोड़ी भी रेट केंडल देखता है या रिजिस्टिशन्स लेखता है तो वह डेफिलिटी एक सेलिंग अपोचुनिटी होगी जैसे आज भी आगर मार्केट ने एक रेट केंडल दी और फे गिरावत स्टा यह करेंगे कम कुक्क्त करेंगे। जब आप करांट्र्रेंड काउंटर करेंगे ना तो क्र मार्केट पर लेकिन आप इक बाई कर रहे Sóukुत थिर्यार ना इसमें आपकी तो तरगेट बुकिंग में देर ही ना करें, क्योंकि हम जाते हैं एक ट्रेंड बियरिश्ट ट्रेंड है तो बैराल यह कुछ चीजे होती है, खयाल लगने की तो बैराल सब्वोट लेवल जो मार्कित का मौजद है 4100 चाहिए, 400 से 150 अकर मार्कित को आउली टीम अनुट चाहिए में ब्रेक करती है, तो में मार्कित का इमेजिट लेवल जो पर 40,000 का का होगा, 40,000 से 39,950 और इसको भी ब्रेक करती है आप समझ लीजे कोई भी good news आए तो market उसके उपर हमें एक बहुत बड़ा reaction शो कर सकती क्योंकि एक तो market है highly discounted है और उपर से अगा कोई भी good news आगई market के अंदर ठीक है तो market उसका जरुवत से जादा positive impact लेगे तो यह उमीद लगा सकता है कोई good news आती है तो market के अंदर कोई momentum बन सकता है अब जो stock मैं आप लोग के साथ share कर रहा हूं उसके आप लोग बहुत ज्यादा आप लोग का questions भी है तो इस stock का नाम है Shell पाकिस्तान अब इसके अंदर कैसी trade बननी चाहिए क्या कोई trade बनती है क्या buy करना चाहिए या इसको sell करना चाहिए तो इसके सवाल आथ मैं आपको आज की वीडियो में जवाब आद बूँगा और उमीद करूँगा कुछ आप लोग को सीखने को मिलेगा अब हम सारी जो previous knowledge जो मैं दो तीन वीडियो से रिपाराओ उसके उपर हम इसके उपर basically imply करेंगों तो अभी कुछ सूर्तेहाल को अगर हम नजर में रखते है तो Shell में recently बहुत बड़ी थेशी है बहुत बड़ी बुल्वरन हुआ नियूस का चाहे वह impact क्योंकि नियूस के वज़ा से बाकि इस जो शेल कॉर्परेशन है जो इसकी पैरेंट कम्ती वो 77 परसेंट परसेंट एक हायर रेट पर बेच रही है 163 165 के रेट पर बेच रही है एक अच्छ नियूस चड़ी इस जिसके वज़ा से शेल के अंदर एक हमने एक बहुत अच्छी रेली दे अभी सूर्थेहाल देखें तो पहले आप इसकी सूर्थेहाल को समझे इसने एक रेली स्टार्ट की थी कहां से 67 से कहां तक की 94 था 94 से इसके पर अंदर गिरावाट आई क्योंकि जाए से बाद एक बड़ी रेली करने पाद एक रेट्रे और हाई क्या लगाया है इसने 120 तक हमां 121.3 तो यह भी बाद बड़ी रही थी तो जाइसे बाद है इतनी बड़ी रही रही बाद एक कुछ एजस्मेंट को आती है इसक बाद 121 से इसने गिरावाट ली और अभी अपने हाई से अराउं 30 रूपीस के डिसकाउंट पर मिलत है अभी कि अगर मैं बात करूँ न तो इस वक्त जो शेल है वो बड़ी गिरावट बाद एक रेट्रेस्मेंट लिया है और अभी यह एक कहली जी कंसॉलिडेट कर आप केंडल देख रहे है एक लाइन से डौजी केंडल है लाइन से अर इक बात याद अरके जब कभी प्रा इसका मतलब है इसका क्या मतलब होता है कि एक इसी वर्ट में बता हूं तो मार्केट के अदर एक बहुत बार मोमेंटम आने वाल है यह कुछ चीजे आप लोग को समझने के होगा अब मैं 15 मिनट में आपको मजीद इसको फोल के दिख आओ तो आपको देखने को मिनका अच् तो ट्रेड लेने हो तो ट्रेड कैसे बनेगी कि क्योंकि इस वर्ट एक वरे एक कंसॉलिडेशन पर इसका अंदर है तो यहाँ पर अगर कोई एक बिग ग्रीन केंडल बनती है ग्रीन केंडल कैसी बढ़ी हो जिसकी जो आर्ली टाइम प्रें पे क्लोजिंग है वो एक सो मौ के उपार क्लोसिंग होनी चाहिए तो फिर हम इसके अंदर एक recovery सबसे पहले एक recovery देखेंगे कि एक बात याद रहे है यह एक uptrend के अंदर है अगर आप जाहिसे बता है अब आप काउंटर नहीं कर रहे है अब आप ट्रेंड के साथ ट्रेड ले रहे है तो जो chances होते है आपकी ट्रेड जीतने के वह आटमेटिकली बढ़ जाते है तो बहराल इसके अंदर कोई बंदा ट्रेड लेता है चाहिए वो इंट्राडे ट्रेड ही किना हो एक बात याद रहे कि इसके अंदर सिर्फ ब्रेक आउट पे ट्रेड होगी है और stop loss के साथ आपको stop loss तो लगान इसके अंदर कोई entry लेता है मेरी बात याद रखें कि इसके अंदर सिर्फ ब्रेक आउट हो ब्रेक आउट से पहले लेंगे तो हो सकता है यह जो आपका बहुत ब्रेक आउट हो जाएगा बैतर है ब्रेक आउट पे ले और fix stop loss के साथ ही ट्रेड लेंगे तो आप इंडेक्स को भी देखते रहे हैं या इंडेक्स अंदर रिकवरी आ रहे है तो फिर साथ पनब के अपनी जो नौलेज है पूरी नौलेज के साथ अनेलिज करके फिर एंट्री ले तो आपको तो मैंने इसकी पूरी सूर्तेहाल समझा दी और इस सूर्तेहाल में इसके अंदर एक एंट्री मिल सकती अगर यह एक अच्छी only candle क्लोज करेगा तो ठीक है ना तो अकसर राकाद आमने देखा पर यह अच्छी ट्रेड ऐसे जो इस पोजि यह एक sensible बात है एक obvious बात है कि एक फोजी ट्रेड बनेगी जब भी यह दे ब्रेक आउट जिस करफ भी दे हम इसके अंदर एक एंट्री देख सके हैं बेराज मैं आपको लोग साट के लेवल भी दे देता हूं कि अगर यह 105 तो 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 पर इसके क्या सपोर्ट लेवल देग बेराल यह पूरी मैंया को एनैल से करके दे दे ही आपको अखेव पर यूद पर निकलना आप लोगोना को समाझी आपतो भी मैंगिर ब्रेवल आपको लिया मैंज आप इल्गwegen एक जीज आपना मैनेज और टीजिए करना चाहिए तो आ सकते हैं तो बरहाल इसकी साथ अजास्थ चाहता हूं वीडियो चेले कियों तो लाइक अच्छेल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा मैं हूं अमजा वसी प्येस एक्स इनैलिस से हैं